स्वागत आप सबका बहुत ही महत्वपूर्ण मुकाबले के अंदर। वेस्ट इंडीज की टीम यहाँ पे लगभग व्हाइट वॉश होने वाली है सीरीज के अंदर। अभी तक चार मैचेस हो चुके हैं और चारों के अंदर यहाँ पे इंग्लैंड की टीम जीती है, चार जीरो से बढ़त बना चुकी है। तो देखने लायक रहेगा कि यहाँ पर वेस्ट इंडीज टीम अपनी सरजमी के ऊपर व्हाइट वॉश रोक पाती है नहीं रोक पाती है। ओडीआई के अंदर तो तीन जीरो से पहले व्हाइट वॉश हो चुका है, इंग्लैंड टीम ने तीन जीरो से उस सीरीज को जीत लिया था। ये टी ट्वेंटी सीरीज है, तो देखते हैं इस मैच में क्या होता है। मैच यहाँ पे वेस्ट इंडीज वुमन बनाम इंग्लैंड वुमन के बीच में मैच होगा Kensington Oval Bridgetown Barbados पे। मैच टाइमिंग रात के साढ़े तीन बजे। टेलीग्राम से जुड़े उसका फायदा क्या है, टेलीग्राम के ऊपर लाइनअप्स के बाद कोई भी फर्दर अपडेट्स आती है तो मैं टेलीग्राम पे दूंगा। जुड़ना कैसे है, टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे pitch report के बारे में बात करते हैं। इस वेन्यू के ऊपर लास्ट वुमेन्स का टी ट्वेंटी मैच खेला गया था उन्नीस दिसंबर को। मैच था West Indies women versus England women के बीच में, चौथा टी ट्वेंटी मैच था। आपको पता होगा तीसरा टी ट्वेंटी मैच भी यहीं पे हुआ था और चौथा भी यहीं पे हुआ, पांचवा भी यहीं पे हो रहा है। तो अब देखो इस वेन्यू के ऊपर किस तरह से स्कोर्स बनता है पहली पारी के अंदर। पर ये पीछे ना ये सूटेबल है स्पिनर्स के लिए और जो वेरिएशंस करते हैं उनके लिए। बैटर्स के लिए इतनी ज़्यादा लाभदायक पिच नहीं रहती है, बैटर्स को दिक्कत होती है यहाँ पे, पर जो स्पिनर्स होता है वो भाई साहब गेम में आते हैं, पिच ड्राई होती है यहाँ की। अब देखो पहली पारी के अंदर यहाँ पे किस तरह से स्कोर्स बनता है। जो लास्ट मैच हुआ था चौथा टी ट्वेंटी, उसके अंदर इंग्लैंड टीम ने एक वन थर्टी वन बनाया आठ विकेट गवा के। फिर यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम चेस करने आई, एटी टू पे सिमट गई। उससे पिछले मैच में वन फिफ्टी सेवन बनाया, टीम एक सौ चालीस बना पाई। उससे पिछले मैच में 141 का स्कोर बना, टीम 125 बना पाई। 81 बहुत साधारण स्कोर था, सातवीं ओवर के अंदर चेस हो गया। तो इस तरह से आप अपन कह सकते हैं इस मैच के अंदर चाहे इंग्लैंड टीम बैट फर्स्ट करे चाहे बैट सेकंड करे, फर्क पड़ेगा नहीं। इंग्लैंड टीम को जीतना ही इस मैच के अंदर, बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है। अपन ने पूरी सीरीज के अंदर देखा था इंग्लैंड टीम किस तरह से यहाँ पे खेल अपना दिखा रही है। तो बात वही है, इंग्लैंड जो भी करे उनके प्लेयर्स अपने को लेके चलना है, ठीक है। अब देखो इस वेन्यू के ऊपर वेस्ट इंडीज ने तेरह मैचेस खेले हैं टी ट्वेंटी के, छह मैच जीता, सात मैच हारा है। वहीं इंग्लैंड की बात करते हैं, सात मैच खेला, पांच जीता, दो हारा है। बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है इनका यहाँ पे। और इस वेन्यू के ऊपर प्रति ओवर छह पॉइंट पांच के आसपास रन बनते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, हर एक ओवर के अंदर इस वेन्यू के ऊपर साढ़े छह की रन गति है, हर एक ओवर में इतने रन बनते हैं इस वेन्यू पे। अब देखो बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है, ये आपका मतलब थोड़ा सा सिर हिला सकती है। लास्ट सात मैच के अंदर इस वेन्यू के ऊपर पेसर्स ने, तेज गेंदबाजों ने इकतीस विकेट निकाला है। वहीं जो स्पिनर्स है ना यहाँ पे, उनके यहाँ पे पचास विकेट है जो स्पिन डालते हैं वो। तो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं यहाँ पे कौन, स्पिनर्स। पचास विकेट है, पेसर इकतीस है, उन्नीस विकेट पीछे है यहाँ पे पेसर स्पिनर्स से। पहली पारी में पेसर्स इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्नीस विकेट है। दूसरी पारी के अंदर पेसर्स के बारह विकेट है।
चलते हैं स्पिनर्स की तरफ। इकतीस विकेट यहाँ पे पहली पारी के अंदर किसके हैं? स्पिनर्स के हैं। दूसरी पारी के अंदर स्पिनर्स के उन्नीस विकेट है। तो spin to win is the formula याद रखना आप। राइट आर्म पेसर इकतीस विकेट है, लेफ्ट आर्म पेसर का एक भी विकेट नहीं है। स्पिनर्स की बात करते हैं तो ऑफ स्पिन का छब्बीस विकेट है, लेग स्पिन का तेरह विकेट है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का ग्यारह विकेट है। जो लास्ट मैच यहाँ पे खेला गया था कब हुआ था? चौथा टी ट्वेंटी मैच था उन्नीस दिसंबर को रात को साढ़े तीन बजे। तब यहाँ पे पेसर्स ने निकाला था सात विकेट और स्पिनर्स के नाम था नौ विकेट। ये आप देख सकते हो यहाँ पे। चलते हैं पिच की फोटोज की तरफ, आपको पिच की फोटोज दिखाना चाहूंगा मैं। तो आप देख सकते हो सर से पिच दिखती है, बहुत बढ़िया पिच रहती है वैसे ये देखने में, पर वही बात है spin to win is the formula. Boundary dimension यहाँ पे हर एक तरफ साठ मीटर होती है वुमेन गेम्स के अंदर। ये स्टेडियम का व्यू भाई, क्या स्टेडियम दिखता है ये, जितनी प्रशंसा की जाए स्टेडियम की उतनी कम है। क्या गजब स्टेडियम है। पीछे यहाँ पे पोर्ट है, बीच में स्टेडियम है, फिर समुद्र है वहाँ पे। जाइए वहाँ पे टाइम स्पेंड करिए, कितना बढ़िया माहौल रहता रहेगा स्टेडियम वालों के पास। मतलब जो मैच देखने आते हैं, जो फैंस यहाँ पे घर बसे हुए हैं, मतलब अलग ही लेवल का पूरा माहौल रहता है वहाँ पे। जो चलते हैं यहाँ पे हेड टू हेड की तरफ। दोनों टीम्स ने आपस में अट्ठाईस मैच खेला है। वेस्ट इंडीज वुमन आठ जीती है, इंग्लैंड वुमन सत्रह जीती है। तीन मैच यहाँ पे नो रिजल्ट गए हैं। मेरे को लग रहा है अठारह हो जाएगा और एक है हिस्टोरिकल सीरीज हो जाएगी। व्हाइट वॉश मिलने वाला है वेस्ट इंडीज को ओडीआई के अंदर, टी ट्वेंटी के अंदर। ओडीआई में तो पहले मिल चुका है। वेस्ट इंडीज वुमन की बात करता है, हैली मैथ्यूज ओपन करेंगी अली एलन के साथ, रशदा विलियम्स है, समाइना कैम्बल है, फिर यहाँ पे डजनेबे जोसेफ आती है, क्रिश्चियन होल्डर को लास्ट मैच में डेब्यू करवाया था, फिर यहाँ पे स्निता ग्रिमोंट बहुत अच्छी डाल रही है, हेनरी, एफी फ्लेचर, चैरियन फ्रेशर, करिश्मा रेमर्क आपको खेलती हुई दिखेंगी। चलते हैं इंग्लैंड की तरफ। ये टीम कुछ भी चेंजेस कर रही है, कभी डेनी वाइट को बाहर बिठा रही है, कभी ये लोग कैथरीन ब्रंट को बाहर बिठा रहे हैं, कभी ये लोग एक्लेस्टन को बाहर बिठा रहे हैं। ये टीम ऐसा क्यों कर रही है आपको पता है क्यों? ये सीरीज जीत चुकी है, ये बेंच स्ट्रेंथ को टेस्ट करने की कोशिश कर रही है। तो आमतौर पर वाइट डंकली ओपन करती है, लॉरेन विनफील्ड वन डाउन आती है, नेट सीवर इधर net Amy Jones, Maya Bouchier, Charlie Dean Ecclestone, Sarah Glenn, Lauren Bell आपको खेलती हुई दिखेंगी। अब प्लेयर के स्टैट्स की तरफ चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये। तो अब देखो, इन्होंने हेड टू हेड के अंदर हैली मैथ्यूज ने तेरह मैच खेला है, एक सौ छब्बीस रन और ग्यारह विकेटें यहाँ पे लिखा हुआ पढ़ सकते हो। बैट फर्स्ट नौ जीरो सात है, चेस के ऊपर इक्कीस ग्यारह दस तीन तीन दो एक एक पैंतीस तेईस है। पहले गेंदबाजी करते हुए दस मैच के अंदर ग्यारह विकेट है, दूसरी पारी के अंदर गेंदबाजी करते हुए तीन मैच के अंदर जीरो विकेट है, चार बार विकेट लग गई है। वेन्यू के ऊपर चार मैच में पांच विकेट छियासठ रन है। बैट फर्स्ट आठ, चेस के ऊपर एक पैंतीस तेईस है। पहले गेंदबाजी करते हुए तीन मैच के अंदर पांच विकेट है, दूसरी पारी में गेंदबाजी करते हुए एक मैच में जीरो विकेट है। फॉर्म ठीक है इनका, बस थोड़े से अच्छा परफॉर्मेंस तो बढ़िया रहेगा, पर इसने पिछले दो मैचेस में अच्छा खेला था, पैंतीस और तेईस बनाया था, स्टार्ट दिला दिया था। पर ये इनकी जो ओपनर है अली एलन, ये स्टार्ट नहीं दे रही है टीम को। इसने हेड टू हेड के अंदर आठ मैच खेला है, चौवन रन है, तीन विकेट है मात्र। बैट फर्स्ट दो, चेस के ऊपर पंद्रह दस पाँच तीन नाबाद सोलह तीन जीरो है। गेंदबाजी से बॉल फर्स्ट सात मैच में तीन विकेट है, बॉल सेकंड एक मैच में जीरो विकेट है, दो बार विकेट लग गई है।
वेन्यू के ऊपर तीन मैच में एक विकेट उन्नीस रन है मात्र, तो ये थोड़ा सा कंसर्न रहा है। इसको बहुत ज़्यादा टीम ने बैक करा, ओडीआई सीरीज में ओपन कराया, टी ट्वेंटी में ओपन कराया, लगातार चार मैच में ओपन कराया, तो भी इसने किसी भी मैच के अंदर तीस के ऊपर बनाया ही नहीं। मतलब सोचो आप यार, कितनी चिंता की बात है, टीम कितना बैक करेगी एक प्लेयर को। चलते हैं फिर यहाँ पर काइशा नाइट पिछले मैच में नहीं खेली थी ये, हेड टू हेड के अंदर आठ मैच में एटी फोर रन है, वेन्यू के ऊपर तीन मैच के अंदर अड़तीस रन है। राशादा विलियम्स ये बहुत बड़ी पॉजिटिव है सीरीज के लिए, आपको वर्ल्ड कप के स्क्वाड में दिख सकती है। जो फरवरी महीने के अंदर साउथ अफ्रीका के अंदर वर्ल्ड कप होना वुमेन्स का, उसमें आपको राशादा विलियम्स शायद वन या टू डाउन बैट करते हुए दिखेगी स्टेफनी टेलर के साथ। हेड टू हेड चार मैच सिक्सटी नाइन रन है, अच्छा परफॉर्मेंस है, बैट फर्स्ट तेईस, चेज के ऊपर आठ अड़तीस जीरो है। वेन्यू के ऊपर इसने तीन मैच खेला और कुल मिला के यहाँ पे फोर्टी सिक्स रन है, फॉर्म भी इसका बेहतर रहा है। इन्होंने तीन मैच के अंदर कुल मिला के बारह रन करे हुए हैं, बैट फर्स्ट आठ है, चेस के ऊपर तीन एक है, वेन्यू के ऊपर दो मैच के अंदर चार रन है। यहाँ पे फॉर्म की बात करें तो कोई खास नहीं है, प्लेयर मतलब नॉर्मल है, कोई स्पेशल प्लेयर मुझे लगी नहीं है। कैम्बेल आती है यहाँ पे, चौबीस मैच के अंदर एक सौ इकहत्तर रन है, बैट फर्स्ट आठ मैच में तैंतीस रन है, चेस के ऊपर सोलह मैच में एक सौ अड़तीस रन है। तो चेस पे अच्छा करती है जनरली देखा जाए तो अगेंस्ट इंग्लैंड टीम, प्लेयर अच्छी है, कीपिंग भी कर लेती है, क्षमता है इसके अंदर बड़ी बड़ी पारियां खेलने की। ये बहुत सालों से इस टीम के साथ जुड़ी हुई है, वेस्ट इंडीज़ की टीम से मैं देखता हूँ दो हज़ार बारह तेरह से जुड़ी हुई है ये, पर परफॉर्मेंस वैसे नहीं है जैसे होने चाहिए क्रिकेट कीपर बल्लेबाज से। वेन्यू के ऊपर आठ मैच में एक सौ इकहत्तर रन है, एक सौ इकहत्तर नहीं इकहत्तर रन से सिर्फ, कोई खासियत स्कोर्स नहीं है यहाँ पे। चलते हैं फिर यहाँ पर हेनरी की तरफ। पिछले दो मैचेस में उसको बेंच पे बिठाया, मैं समझ के बाहर हूँ भाई इनको बेंच पे क्यों बिठा रहे हो, ये आपकी ऐसी प्लेयर है, आप अलिया एलन के ऊपर इसको देखो, इतनी बढ़िया प्लेयर है। मैं मानता हूँ हेड टू हेड स्टेट्स खराब है, नौ मैच में एक विकेट है, विद the bat इकहत्तर रन है, यार अच्छे रन करे as compare to Aaliyah Allen. पहले गेंदबाजी करते हुए चार मैच में एक विकेट है, दूसरी पारी में गेंदबाजी करते हुए एक मैच में जीरो विकेट है, चार बार विकेट लग गई है। वेन्यू के ऊपर चार मैच में पचास रन दो विकेट है। Is a better player than other the team West Indies is trying. चलते हैं यहाँ पे एफी फ्लेचर की तरफ। इनका देखिए आप यहाँ पे ग्यारह मैचेस के अंदर नौ विकेट। एफी फ्लेचर का बहुत अच्छी लेग स्पिनर है, ये पूरी सीरीज के अंदर स्टैंड आउट परफॉर्मेंस दी है। बॉल फर्स्ट नौ मैच में छह विकेट है, बॉल सेकंड इनका दो मैच के अंदर तीन विकेट है, चार बार विकेटलेस गई है। वेन्यू के ऊपर सात मैच में सात विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए तीन मैच के अंदर दो विकेट है, दूसरी बारी में स्वेन्यू पर गेंदबाजी करते हुए चार मैचों में पांच विकेट है। ये प्लेयर टू वॉच आउट रहेंगी, खेलती हैं तो हमेशा इंपॉर्टेंट रहती हैं। इनके खिलाफ इंग्लैंड की टीम बैटर्स है ना, जो इंग्लैंड के बल्लेबाज, इसके खिलाफ अटैक करते ही नहीं है। टुक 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 टुक, बस ये इनका फॉर्मूला होता है। इतनी रिस्पेक्ट देते हैं इसको, ये आप समझ सकते हो। पिछले मैच में चेरियन फ्रेशर ने भी तीन विकेट हॉल निकाला था, यहाँ पे कुछ बीस रन दिया था, बहुत अच्छा स्पेल था इनका, तो ये डेथर का रोल निभा सकती हैं। इनको मैंने देखा था दस सिक्सटी के अंदर जो होता ना सीपीएल में भी देखा था इनको, वुमन सीपीएल होता कुछ चार पांच मैचेस हुए थे, उसमें ये बहुत अच्छा डाली थी यार। चेरी एंड फ्रेशर अच्छी गेंदबाज है, स्मार्ट बॉलर है, समझ के डालती है। करिश्मा रहमत चौथे टी तीसरे टी ट्वेंटी के अंदर की धुलाई हो गई थी और वैसे तो गेंदबाजी अच्छी करती हैं ये। देखते हैं इस मैच में कैसा परफॉर्मेंस आता है। हेड टू हेड के अंदर चार मैच खेले हैं, चारों बार पहले गेंदबाजी करी है, दो विकेट है। वेन्यू के ऊपर तीन मैच के अंदर मात्र एक विकेट है। यस नीतम ग्रिमोंड है, बहुत बेहतरीन गेंदबाजी की पिछले मैच में भी, उससे प्रीवियस मैच में भी एक विकेट निकाला इसने। तो वेन्यू के ऊपर पांच मैच में चार विकेट फोर्टी थ्री रन है। हेड टू हेड में पांच मैच में पांच विकेट तैंतीस रन है। इस पर नज़र रख सकते हो, अच्छी गेंदबाजी कर रही है, लाइन लेंथ इसकी अच्छी रह रही है फिलहाल। अब चलते हैं यहाँ पे काइशा सॉल्स की तरफ, इसको एक ही मौका दिया था, उसके बाद खिलाया ही नहीं। गजनबी इनका कोई ज़्यादा रोल नहीं है, सिर्फ बैट करने आ रही है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं लगी मेरे को। ट्रिस्टन होल्डर भी मेरे को इंपॉर्टेंट नहीं लगी। स्टार्टिंग ओवर हेनरी खेलती हैं तो, वरना Cherry Ann Fraser, Aaliyah Allen, Hayley Matthews. Death over Hayley Matthews, Afy Fletcher, Aaliyah Allen. चलते हैं यहाँ पे किसके तरफ, डैनी वाइट की तरफ। इन्होंने हेड टू अंदर अठारह मैच खेला, तीन सौ रन इक्कीस की औसत है। बैट फर्स्ट तेरह मैच में दो सौ इक्कीस रन है, बैट सेकंड पांच मैच में पिचहत्तर रन है। वेन्यू के ऊपर छह मैच में इक्यानवे रन है। अच्छे स्कोर्स हैं इनके यहाँ पे, अच्छे फॉर्म में चल रही हैं। डंकली आएंगे यहाँ पे, सात मैच में वन एटी फाइव रन है। इन्होंने भी इस सीरीज के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। मतलब इनके ऊपर प्रेशर था कि स्पिन को कैसे खेलेंगी और इन्होंने इस बार स्पिन को अच्छा खेल के दिखाया। बोलते हैं ना, जब आप पे मुसीबत आती है ना तो कई लोग झुक जाते हैं, कई लोग दोनों हाथ से कहते हैं कि भाई मैं मुसीबत लूंगा, मैं परफॉर्मेंस करके दिखाऊंगा। इन्होंने वैसा करके दिया। मेरे को इनसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं थी इस सीरीज में। वैसे हर मैच में स्कोर मैंने टीम में लिया भी था और मेरे को नुकसान नहीं हुआ, पर मतलब इसने बहुत खराब परफॉर्मेंस दिया था, एकदम खरी उतरी थी ये। Well played. अब आएंगे वेन्यू के ऊपर, इनका तीन मैच के अंदर यहाँ पे फोर्टी थ्री है, फोर्टी फोर है, पैंतीस है। लॉरेन विनफील्ड सात मैच में 98 रन है। ये थोड़ा नेगेटिव पॉइंट आया सीरीज के अंदर कि लॉरेन विनफील्ड को वापस टीम में बुलाने के बाद भी परफॉर्मेंस वैसे नहीं है जैसे चाहिए थे। इन्होंने बिग बैश लीग के अंदर अच्छा किया था और द हंड्रेड के अंदर भी बहुत अच्छा खेला था, इसलिए टीम ने इनको वापस बुलाया, लेकिन वैसा परफॉर्मेंस नहीं आया। चार सात मैचेस में 98 रन है रेड में, बहुत कम स्कोर है। वेन्यू के ऊपर सात मैच में एक सौ एक रन है। नेट सीवियर सोलह मैच में तीन सौ नौ रन है, ग्यारह विकेटें, छब्बीस की औसत है और बैट फर्स्ट मैन के बहुत अच्छे फिगर्स है। वेन्यू के ऊपर सात मैच में सात विकेट एक सौ तीन रन है। हीदर नाइट कप्तान साहब पंद्रह मैच में दो सौ इक्यावन रन है, हेड में अठारह की औसत है। पहले बल्लेबाजी करते हुए ग्यारह मैच में दो सौ बत्तीस रन है, दूसरी पारी के अंदर चार मैच में उन्नीस रन है। वेन्यू के ऊपर तीन मैच में इकसठ रन है। आती है यहाँ पे एमी जोन्स, इनका यहाँ पर ग्यारह मैचेस के अंदर बाईस की औसत है, दो सौ एक रन है। इस तरह से स्कोर्स किए हैं बैट फर्स्ट बैट सेकंड में। वेन्यू के ऊपर इनका छब्बीस रन है तीन मैचों के अंदर। माया बाउशीर, इन्होंने चार मैच खेला है, हेड के अंदर इकतीस रन है और वेन्यू के ऊपर भी वही हाल है, तीन मैच इकतीस रन से चलती हैं। फिर यहाँ पर कैथरीन ब्रंट, मतलब ये तो चलती है, हमेशा चलती रहेंगी। हेड टू हेड के अंदर 20 मैच के अंदर 19 विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए 6 मैच में 7 विकेट है, दूसरी बारी में 14 मैच में 12 विकेट है, सात मैचेस के अंदर विकेट लग गई है। वेन्यू के ऊपर दो मैच के अंदर जीरो विकेट्स है। सोफी एक्लेस्टोन 11 मैच के अंदर 15 विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए दो मैच में एक विकेट है, दूसरी बारी के अंदर गेंदबाजी करते हुए नौ मैच में चौदह विकेट है, दो बार विकेट लग गई है। बहुत अच्छी गेंदबाज है, T twenty I number one bowler, ODI number one bowler कौन है? एक्लेस्टोन है। एक नंबर गेंदबाज है, ग्रैंड लीग पिक बनती है। वेन्यू के ऊपर दो दो विकेट निकाले हुए इसने। उप कप्तान कप्तान बनाओ भाई इसको, बहुत बढ़िया प्लेयर है। सारा ग्लेन ये भी बहुत अच्छी गेंदबाजी कर रही हैं, पर इस सीरीज के अंदर थोड़ा सा इन्होंने दुखी किया है। प्लेयर अच्छी है, नौ मैच में ग्यारह विकेट है। पहले गेंदबाजी करते हुए एक मैच में जीरो, दूसरी बारी में आठ मैच में ग्यारह विकेट है, दो बार विकेट लग गई है। इन्होंने थर्ड टी ट्वेंटी के अंदर निराश किया, पिछले टी ट्वेंटी के अंदर अच्छी गेंदबाजी करी, चार ओवर में कुछ बीस रन दिया था, एक विकेट निकाला था। वेन्यू के ऊपर तीन मैच के अंदर दो विकेट है। She is a player to watch out, बहुत अच्छी लाइन लेंथ पर डालती हैं ये। लॉरेन बेल आएंगी, स्विंग कराती है गेंद को, ज़्यादातर स्विंग के लिए जानती है, जानी जाती है, अपनी लाइन लेंथ के लिए जानी जाती है। हेड टू हेड में भाई इसने करिश्मे रचे हैं, तीन मैच हेड टू हेड के अंदर कुल मिला के इसका नौ विकेट्स है। वेन्यू के ऊपर दो मैच में छह विकेट है। एक नंबर परफॉर्मेंस यार इनके, क्या फॉर्म में चल रही लॉरेन बेल। चार्ली डीन की जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है। हेड टू हेड के अंदर भी इसका वही हाल है जो किया फ्रेड डेविस ने, फ्रेड डेविस ने लॉरेन बेल ने जो काम किया है वही काम चार्ली डीन करके दे रही है। तीन मैच नौ विकेटें हैं, वेन्यू के ऊपर भी वही हाल है, हेड टू हेड में भी वही हाल है। गजब गेंदबाज है दो, लॉरेन बेल और चार्ली डीन, ये दो इस सीरीज की सबसे बड़ी खोज है। और तो शायद डेविड्स भी ठीक है, लेकिन इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया है। और स्टार्टिंग और Lauren Bell, Nat Sciver Brunt, डेथर के अंदर Katherine Brunt, Ecclestone, Lauren Bell वगैरह आती हैं। मैचअप्स की बात करते हैं तो यहाँ पे हैली मैथ्यूज का मैचअप बनता है चार्ली डीन के सामने, चौदह गेंद नौ रन एक बार आउट किया हुआ है। सारा गेंद ने तो भाई साहब इनको चार बार फंसाया है, बत्तीस गेंद में बीस रन देके, और एक्लेस्टोन ने छह बार फंसाया, साठ बॉल में चालीस रन देके। Aaliyah Allen versus Lauren Bell, अठारह गेंद बारह रन दो बार फंसाया इनको। काइशा नाइट की जगह नहीं बन रही है ग्यारह में। चार्ली डीन ने इनको बैक टू बैक गेम्स में फंसाया था। और राशादा विलियम्स वर्सेस आपको देखने को मिलेगा नेट सीवियर, चार्ली डीन, ये सबके सामने थोड़ा सा फंसती हैं ये। एक्लेस्टोन को तो अटैक करके खेलती है, मैंने देखा हुआ है। Shemaine Campbelle versus Lauren Bell, दो बॉल जीरो रन दो बार आउट किया हुआ है। ब्रंट ने तीन बार आउट किया, चौंतीस गेंद के अंदर बीस रन देके। चैडन नेशन की तो स्क्वाड में नाम ही नहीं है इस बार, बाहर कर दिया उनको स्क्वाड से। और सोफिया डंकली की बात करते हैं, इनका स्ट्रगल हैली मैथ्यूज के सामने थोड़ा सा रहा है, सैंतीस गेंद छब्बीस रन एक बार आउट भी है। अब चलते हैं यहाँ पे डैनी वाइट की तरफ, इनका मैचअप बनता है यहाँ पर हेली मैथ्यूज के सामने सत्तर गेंद चौहत्तर रन दोबारा आउट किया। Lauren Winfield versus Hayley Matthews छब्बीस गेंद तेरह रन दोबारा आउट किया हुआ है। तो थोड़ा सा फंस रही है, स्पिन को अच्छे से खेलना चाहिए इनको, नॉर्मली ठीक प्लेयर है, सेफ प्लेयर रहती है। Heather Knight versus Afy Fletcher एक सौ दस गेंद नाइन्टी सिक्स रन चार बार आउट किया हुआ है। हेली मैथ्यूज ने भी चार बार। Nat Sciver versus Hayley Matthews अस्सी बॉल बयासी रन दो पांच बार आउट किया इनको हेली मैथ्यूज ने नेट सीवियर को। चलते हैं फिर यहाँ पर एमी जोन्स की तरफ। मैं बाउशीर है, सबने एक एक बार आउट किया हुआ है, मतलब एमी जोन्स का स्ट्रगल है हेली मैथ्यूज के सामने। 78 बॉल 78 रन छह बार आउट किया है। और पिछले दो मैचेस के अंदर चौथा और तीसरे टी ट्वेंटी के अंदर एमी जोन्स फंसी थी स्निता ग्रिमोंड की इन पे फंसी थी, बाईस गेंद में उनतीस रन बना के दो बार, ठीक है। तो इस तरह से मैचअप रहता है। अब चलते हैं कॉमन कैप्टन की तरफ। Hayley Matthews Nat Sciver common captain रहने वाली है। बड़ी लीग में बनाओ Hayley Matthews, Nat Sciver, Danni Wyatt, Sophie Ecclestone, Charlie Dean भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन है। सारा ग्लेन को रोटेट किया जा सकता है। अब चलते हैं किसकी तरफ, जो मैंने आपको स्टैट्स दिए हैं सब आपको चाहिए तो अपना मोबाइल ऐप है Stats Guruji नाम से जाइए गूगल प्ले स्टोर पे अपना को आपको हमारा ऐप मिल जाएगा, या फिर वेबसाइट पे जाइए Stats Guruji डॉट कॉम की वेबसाइट है, यहाँ पे स्टैट्स में अपडेट कर देता हूँ। चलते हैं टीम्स की तरफ। यहाँ पे मेरी कैप्टन है हेली मैथ्यूज, वाइस कैप्टन एक्लिस्टोन है। जनता ने यहाँ पे ज़्यादातर पचास परसेंट से ज़्यादा चार्ली डीन को कैप्टन किया हुआ है। मैं मना नहीं करूंगा, इसी फॉर्म में चल रही है वो, आप कर भी सकते हो उनको चाहे तो। Afy Fletcher, Glenn, Lauren Bell, Ecclestone, फिर यहाँ पे डंकली है, वाइट है, खेलती तो सही है वाइट, वरना हीदर नाइट को ले लेना जो आपकी इच्छा हो यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे बड़ी लीग्स में करना है, घबराना बिल्कुल नहीं यार, बहुत अच्छा मैच आपको फिर से होता हुआ दिखेगा। आखिरी मैच है, फिर सुपर स्मैश कप चालू हो रहा है। मेरी यहाँ पे हालत ख़राब थी आज, तो भी मैंने वीडियो बनाई है, मतलब मैं बोलना नहीं चाहता लेकिन आपको एक्सप्रेशन से लग रहा होगा, बार बार आवाज़ से लग रहा रहेगा कि आज भाई बार बार मैं रुक क्यों रहे करके। थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी, पर मैंने सोचा यार बनाते वीडियो, थोड़ा बहुत तो यूजफुल रहेगा ही, अगर कुछ ना रहे, something is better than nothing, ये हमेशा मैंने सीखा है। राशा राशदा विलियम्स सबसे टॉप मोस्ट पिक है, अच्छे विकेट, मतलब विकेट कीपिंग खैर यहाँ पे आपको कैम्बेल करती दिखेंगी। राशादा विलियम्स ना बैट अच्छा कर रही है और कभी कभी एक और डालने आ सकती है मैच के अंदर। इसने मेरे को याद है शायद वो दूसरा टी ट्वेंटी मैच था उसमें इसने एक और डाला, दो ओवर डाले थे, अठारह रन दिया था, एक विकेट निकाला था वहाँ पे। डंकली इंपॉर्टेंट, वाइट खेलती तो भाई आग बंद करके पिक करना, और यहाँ पे इधर नाइट खेलती तो भाई उनको भी ले लेना, डिपेंड करता है। अगर वाइट और इधर नाइट दोनों खेल रही हो तो मैं कहूँगा कि इधर नाइट को हटा के फिर मैं कैम्बल को ले लूँगा, मेरे पास एक एक्स्ट्रा ऑप्शन बच जाएगा इंग्लैंड प्लेयर लेने का, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास ऑप्शंस बच सकते हैं। हेली मैथ्यूज इंपॉर्टेंट है, चार्ली डीन इंपॉर्टेंट है, नेट सीवर भी बहुत बढ़िया प्लेयर है, फॉर्म उनका कंसर्न रहा है, अपन मानते हैं पिछले दो तीन मैचेस से बीस बीस पॉइंट दे रही है, और तो कोई इंपॉर्टेंट लगी। ये प्लेयर है, कहाँ गई, इसके अंदर देखें आप, हेनरी, ये खेलती तो ज़रूर पिक करना, अच्छी गेंदबाज है और बल्लेबाजी भी अच्छी करती है। अली एलन से वो परफॉर्मेंस नहीं आई, हर मैच में टीम ने ओपन करा है, हर मैच में एक दौर दिया, कुछ नहीं किया इन्होंने। मीठी गोली देखी गई थी अपनी टीम को ये। एक्लिस्टन इंपॉर्टेंट है, एफी फ्लेचर इंपॉर्टेंट है, लैरन बॉल इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे सारा ग्लेन भी इंपॉर्टेंट है। चेरियन फ्रेशर को बॉल फर्स्ट में ले सकते हो, अच्छा डालती है। इवन ग्रिमोंड और चेरियन फ्रेशर बॉल फर्स्ट में ट्राई किया जा सकता है। फ्रेड डेविस खेले तो ले लेना, ब्रंट ले लेना, खेलती हो तो, क्योंकि इंग्लैंड के जो सारे बॉलर्स खेलेंगे ना, सबको लेके चलना पड़ेगा प्लान्स के अंदर। क्यों? वेस्ट इंडीज की टीम ज़्यादातर ऑल आउट होती है। तो देखते रहे Stats Guruji, मैंने link of the Telegram channel नीचे दिया हुआ है। Love you guys, see soon, ऐसे प्यार बनाए रखना। जय हिंद। और इस मैच में ग्रैंड लीग मेरे को आपसे चाहिए, ठीक है, तो रैंक वन लाना है यार अपने को। जय हिंद।